Hello Friends, आज मैं आपको square root निकालना सिखाने वाली हूँ, यह बहुत basic कीज है पर बच्चों को काफी difficulty होती है तो देखिए हमें पता है कि 1 square equal 1 होता है, 2 square equal 4 होता है, 3 square 9 होता है, 4 square, 4 into 4 equal 16 and 5 square, just like 25 होता है, 5 into 5, तो जब हम root निकालते हैं, जैसे 4 का हम निकाल रहा है, suppose कर रहा है तो जब हम 4 का निकालते हैं, सबसे पहले हम 4 को factorize करेंगे, उसके factors निकालेंगे, तो क्या हो जाएगा 4 के, ऐसे निकालेंगे हम factors, तो यह हो जाएगा 2 into 2 तो जो यह 2 into 2 equal 4 हुआ, तो यह जो एक pair बना, 2 into 2 का, तो जब सेम चीज का एक pair बना, तो उसमें से एक चीज आप आप ले लेंगे क्यों ले लेंगे, मैं आपको यह बता रही हूँ, क्योंकि इससे देखी हम लिख सकते हैं, 2 square, और इस root का मतलब होता है, 1 by 2 तो 2 के पावर, 2 into 1 by 2 होता है, तो क्या हो जागा, यह 2, 2 cancel हो जाएगा, और बचेगा 2 तो यह थोड़ा सा class 7 में हम लोग सीखते हैं, तो कि x के पावर, m के पावर, n equal, x के पावर, m into n तो लेकिन हमें square root बहुत class 5, 6 में ही आ जाते हैं, तो उन बच्चों को इस तरह से समझा, जैसे मैं 9 है, 9 लेना है, तो 9 के factors निकालना है, factors निकालना हाता है, उनको 3 into 3, तो उनका एक pair बना, एक pair बना, तो वो 9 का root क्यों हो गया, 3 हो गया, अब जैसे दीखे 16 है, तो 16 का हो आ रहा है, तो हम pair बनाएंगे, एक pair बनाएंगे, एक pair बना, यह दूसरा pair बना, तो एक pair के, के जगह यहां 2 लिख दिया, और एक का 2 हो गया, तो root क्या हो गया, 16 का 2 into 2, then 4, इसी तरह 25 है, तो 25 का factor होता है, 5 into 5, तो root हो गया, 25 क्या हो गया, 5, अब आप देखे 36, 36 में क्य होता है, 36 के factors जब हम निकालते हैं, तो क्या से निकालते हैं, यह निकाला, हमने factors, मैंने निकाल के भी दिखाया है, यहां पर यहां पर क्या होगा, 2 into 2 into 3 into 3, तो 2 का एक pair बना, 2 into 2 का, और यह 3 into 3, तो 2 x 2 की जब पूरे का जब रूट निकाला तो क्या आगया 2 2 x 2 का रूट क्या हो गया 2 3 x 3 का रूट हो गया 3 तो यह क्या हो गया 36 का रूट क्या हो गया 2 x 3 6 I think clear है अब हम आप एक और question लेते हैं ज देखें। जब 40 है तो unique to be फेक्टराी सिये तो क्या आगया 40 को फेक्टराइब्स ही है तो क्या आगया 2 x 2 x 2 x 5 अ समझ रहे हैं तो यहां पर पेर कितने बन रहा एक पेर सिर्फ अर यह सिंगल है और यह भी सिंगलлож तो जो सिंगल है उसका रूट नहीं निकाल पाएंगे हैं, उसको हम as it is लिखतेंगे, और इसका pair बन रहा है, तो इसका हो जागा 2, root के अंदर 2 into 5, तो 2 root 10, समझ रहे हैं मेरी बाद, I think clear होगा, अब देखें कुछ questions और मैंने लिया है, अब देखें जैसे है 98, समझ रहे हैं, तो 98 का जब हमने, 98 का factors किया, के factors लिखें हमने, factorize किया, तो क्या हो गया, 2 into 7 into 7, तो यहाँ पर क्या हो रहे है, देखें, 2 का pair नहीं बन रहा है, 7 का बन रहा है, 7 into 7 तो 7 बहार हो जागा, यह root, clear है, अब जैसे देखें, 2 to 5 है, 2 to 5 है, तो इसको factorize किया, करना सबको factorize है, factorize किया, अभी आपको इसी procedure से root निकालना, दूसरा एक और procedure है, वो lengthy है, उस पर मैं दूसरा वीडियो बनाऊंगे, अगर आपको चाहिए होगा, तो, यह basic वाला है, तो यहाँ आपने किया, 2 to 5 का factorization किया, तो 3 into 3, 5 into 5, तो 3 का एक पेर बना, 3 into 3 की जगा, 3 हो गया, root, root 3 into 3 का 3 हो गया, root 5 into 5 का 5 हो गया, तो 2 to 5 का क्या आगया, root 15, this is the answer, समझ रहे, अब देखें, जैसे 3, 6, 9 है, इसको भी factorize किया, तो क्या आगया, 3 into 3 into 41, 41 आगे factorize ही नहीं हो रहा था, किसी भी चीज़ से, तो हम उसे as it is ही लिख देंगे, और factorize हम कैसे करते हैं, वो भी, वो भी बहुत, उसमें अगर कोई दिक्कत होगी, तो ज़रू बताएगा, मैं उसके भी एक वीडियो बनाऊंगी, ठीक है, और 3 into 3 into 41, तो 3 का pair बना तो वो बहार होगा, बट ये 41 अंदर रह जाएगा, तो 3 root 41, अब देखे, एक और question लिया है, मैंने 5, 6, 7, इसको भी factorize किया है, इसको जब factorize किया है, तो क्या आगया, देखे, ये मैंने पूरा factorize करके दिखाया भी है आपको, तो आया 3 into 3 into 3 into 3 into 7, तो एक बना pair 3 का, उसमें से एक 3 बाहर है, एक pair दूसरे pair से एक 3 बाहर है, और 7 का pair नहीं है, तो वो root के अंदर ही रहा, तो क्या होगा answer, 9 root 7, समझ रहे, तो इस तरह आप किसी भी उसके root निकाल सकते है कोई भी question हो, उसका आप root इसी तरह से निकाल सकते हैं, pair बनाईए, एक pair में से एक चीज बाहर आएगा, जिसका pair नहीं हो root के अंदर रह जाएगा, I think clear है, फिर भी अगर कोई difficulty हो, कोई दिक्कत हो, तो जरूर बताईएगा, please like, subscribe my channel and comment also, if you want anything, definitely write down in comment box, thank you for watching my video